हेलो गाइस, आज हम डिस्कस करने वाले हैं India bull housing finance limited के बारे में, क्योंकि आज के डेट में इसमें आपको बहुत अच्छी तेज़ी देखने को मिली है और बहुत सारे लोगों ने सोचा कि आज के डेट में ख़रीदा जाए, तो क्या आज ये स्टॉक को ख़रीदना है या नहीं ख़रीदना है। और उसके बाद दोस्तों एक चीज़ मैं और आपको यहाँ पर बताऊँगा, इस कंपनी में आपको लगभग 26% का आपको डिविडेंड दिया जा रहा है, कंपनी यहाँ पर आपको डेटा में दिखाया जा रहा है। दोस्तों अगर ये कंपनी 26% की डिविडेंड दे रही है हर साल, तो मुझे नहीं लगता कि लोगों को फिक्स डिपॉजिट करवाने का कोई मतलब होता है। आपको दोस्तों स्टॉक प्रॉफिट दे चाहे ना, लेकिन दोस्तों ये स्टॉक ही आपको डिविडेंड से ही आपको इतना ज़्यादा प्रॉफिट दे देगा जो कि काफ़ी अच्छा होगा। तो चलिए सबसे पहले तो हम कंपनी का चार्ट देखेंगे। दोस्तों ये कंपनी अगर आप देखना चाहते हो तो लगभग फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ को ये टच करने वाला था, लेकिन दोस्तों ये कंपनी में काफ़ी ज़्यादा आपको गिरावट देखने को मिला। और आज के डेट में ये दोस्तों देखिए, अगर आप लंबे समय के लिए कंपनी को ख़रीदना चाहते हो, देखिए बहुत सारे ऐसे लोग हैं तो उनका कैलकुलेशन क्या रहता है कि भाई ये जो कंपनी का प्राइस है वो फिफ्टीन हंड्रेड के आसपास है, आज के डेट में मुझे मिल रहा है केवल वन फिफ्टी रुपीज़ में, तो मैं ख़रीद लेता हूँ इसको लंबे समय के लिए, मुझे प्रॉफिट देगा। क्या ऐसा होता है? तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ कंपनी का कैलकुलेशन। देखिए ये कंपनी जब भी एक अपर सर्किट मारने के बाद देखिए लोअर बैंड जाती है, फिर ये देखिए लेफ्ट जाते हैं दोस्तों, और उसके बाद देखिए फिर ये डाउन जाता है, फिर ये एक स्टेबल बनाता है, फिर ये डाउन आता है, तो फिर ये एक स्टेबल पॉइंट बना रहा है। अगर आप देखोगे दोस्तों तो ये स्टॉक में एक सीढ़ियों जैसा चाल चल रहा है, जैसे कि स्टॉक एकदम से एक स्टेप नीचे आता है, फिर चलना स्टार्ट करता है, थोड़ा बहुत फिर ऊपर जाता है, फिर एक स्टेप नीचे आता है दोस्तों, फिर नीचे जाता है। तो ऐसे स्टॉक को मैं आपको बोलूँगा कि थोड़ा सा अवॉइड कीजिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं कंपनी के बारे में। देखिए हम जो देखेंगे सबसे पहले देखेंगे कंपनी का Market कैपिटलाइजेशन कितना, अगर रियल में वाकई में अगर ये कंपनी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दे सकती है तो 6373 के आसपास, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए 52 वीक हाई आपको जो बताया जा रहा है, 52 वीक हाई 755 रुपीज़ के आसपास था। 52 वीक लो जो है दोस्तों वो 81 रुपीज़ के आसपास है, मतलब कि ये कंपनी जो अभी रिकवर लेना स्टार्ट किया है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि दोस्तों ये कंपनी जो अपने बुक वैल्यू से भी नीचे दौड़ रहा है, बुक वैल्यू से भी नीचे दौड़ रहा है, तो ये एक अपॉर्चुनिटी के तौर पर हम मान सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए डिविडेंड आपको बताया जा रहा है ट्वेंटी सिक्स से भी ज़्यादा, एक minute, twenty six point eighty five लगभग अगर आप देखोगे दोस्तों तो ट्वेंटी सेवन परसेंट के आसपास आपको डिविडेंड दे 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 रहा, मतलब एक बहुत बड़ी डिविडेंड देने वाली कंपनी अगर हो जाएगी दोस्तों, आपको डिविडेंड भी मिल जाएगा तो कोई दिक्कत की बात नहीं रहती है। Return on return on equity देखिए ट्वेंटी सिक्स, मतलब दोनों सेम है। रिटर्न ऑन इक्विटी जो ट्वेंटी सिक्स के आसपास है ये भी अच्छा है, ट्वेंटी के पार होना चाहिए, ठीक है। ट्वेंटी के नीचे वाले अच्छे होते हैं लेकिन काफ़ी ज़्यादा अच्छे नहीं होते हैं। और ये कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ है लगभग ट्वेंटी टू परसेंट के हिसाब से ये जो है अपना सेल्स को ग्रोथ कर रहा है। लेकिन सबसे बड़ी बात तो ये है कि स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा आपको गिरावट ही गिरावट देखने को मिल रहा है वन बाई वन स्टेप। और उसके बाद यहाँ पर देखिए promoter holding is low by twenty three point fifty six, twenty three point five six percent के आसपास। तो इसलिए मैं आपको ये कंपनी बोलूँगा होल्ड, ठीक है, और अवॉइड।
ठीक है, होल्ड और अवॉइड आपको करना है, आपको बाय करना है क्या नहीं, बाय ऑन डिप करना है क्या नहीं, कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। अगर आपके पास है तो होल्ड कीजिए, अगर नहीं है तो मैं बोलूँगा ऐसी कंपनी से थोड़ा सा दूर रहिए, इससे भी अच्छी अच्छी कंपनी आपको मिल जाएगी। दोस्तों अगर आप यहाँ पर एक चीज़ देखोगे 2020 में मार्च में यहाँ पर आपको प्रमोटर्स की जो हिस्सेदारी है उन्होंने यहाँ पर बढ़ाया है। देखिए 21 परसेंट के आसपास था और अभी इन्होंने 23 परसेंट के आसपास कर दिया है, ठीक है। 21.71 परसेंट था, अभी देख सकते हैं 23.08 परसेंट के आसपास है। तो यहाँ पर इन्होंने अपनी हिस्सेदारी को थोड़ी बहुत बढ़ाई है, लेकिन फिर भी अगर आप देखते हैं तो ट्वेंटी प्रमोटर्स के पास कितनी हिस्सेदारी है तो लगभग ट्वेंटी परसेंट के आसपास, जो कि सही नहीं है, बिल्कुल सही नहीं है। हाँ, प्रमोटर्स को ऐसा लगता हो कि थोड़ा बहुत आपको यहाँ पर अच्छा खासा रिकवरी देखने को मिलेगा तो हो सकता है थोड़ा आपको प्रॉफिट हो, लेकिन लंबे समय में अगर आप रखना चाहते हो ऐसे स्टॉक में तो मैं नहीं बोलूँगा कि प्रमोटर्स को खरीदने से स्टॉक अच्छा हो जा रहा है। लेकिन कंपनी की जो प्रॉफिट है वो बढ़ते हुए नज़र आ रही है। देखिए जो प्रॉफिट है दोस्तों वो ईयर ऑन ईयर बढ़ते हुए नज़र आ रही है। 2016, 17, 18, 19, 16 में कितना था दोस्तों तो 2.34 परसेंट था। आज के डेट में कितना हो चुका था 4.09 परसेंट, मतलब कि हम बोल सकते हैं लगभग ये दुगना होने के पास में आ रही है धीरे धीरे। लेकिन जब कंपनी को प्रॉफिट हो रहा तो फिर क्यों स्टॉक का प्राइस नीचे जा रहा और लोगों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है यहाँ पर आपको। तो फाइनली अगर आप देखना चाहते हो दोस्तों तो ये स्टॉक में आपको शॉर्ट रिकवरी देखने को मिल सकती है, लेकिन ये शॉर्ट रिकवरी देख के मैं आपको नहीं बोलूँगा खरीदने के लिए, बिल्कुल नहीं दोस्तों। हो सकता है यहाँ पर आपको लेवल तोड़ने के बाद आपको अच्छा खासा थोड़ा प्रॉफिट देखने को मिले, 200 के रेंज में ये जा सकता है, तो फिर भी मैं नहीं बोलूँगा दोस्तों, लंबे समय में ये आपको नुकसान दे सकता है। कंपनी का आपको चार्ट पैटर्न देख के पता लग जाएगा कि लॉस मेकिंग कंपनी की तरह ये काम कर रहा है धीरे धीरे। आप देख सकते हो जो 1400 के आसपास ये स्टॉक था, देखिए धीरे धीरे फिर देखिए नीचे जा रहा, इतना ज़्यादा ये नीचे चला जा चुका है दोस्तों कि अब ये इसका जो रियल वैल्यू है उससे भी ये टूट चुका है। तो मेरे ख्याल से आपको ये स्टॉक अवॉइड करना चाहिए, ठीक है। स्टॉक में आपको थोड़ी बहुत तेज़ी देखने को मिल सकती है, लेकिन वो शॉर्ट रिकवरी होगी, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, ठीक है। लेकिन फिर भी आप खरीदने से पहले अगर आपको सही लग रहा हो तो आप एक बार ज़रूर चेक कर सकते हैं क्या सही है क्या गलत है, ठीक है, क्योंकि आपको ही पैसा लगाना है, क्योंकि मुझे ये कंपनी जो है लंबे समय के लिए अच्छी नहीं लग रही है, ठीक है। तो अब आते हैं मुद्दे की बात पे। अगर आपको डीमेट अकाउंट ओपन करना है या डीमेट अकाउंट ओपन करने में कोई तकलीफ आ रही है तो दोस्तों आप अपना डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में खोल सकते हैं, बिल्कुल फ्री, बिल्कुल फ्री में आपका डीमेट अकाउंट ओपन कर दिया जाता है दोस्तों। उसके बाद अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो भी फ्री है। इंट्राडे में केवल आपको ट्वेंटी रुपीज़ चार्ज लिया जाता है, जो हर जगह लिया जाता है। उसके बाद अगर आप यहाँ पर डीमेट अकाउंट ओपन करते हो तो यहाँ पर आपको जो ट्रेडिंग सपोर्ट दिया जाता है, आपको आपके व्हाट्सअप नंबर पर दिया जाता है दोस्तों, ठीक है। और इससे क्या होता है कि आप अगर नहीं पता है आपको कि कौन सा स्टॉक खरीदना है या क्या हाँ इन्वेस्टमेंट करना है तो वो आपको हेल्प करते हैं। एक सप्ताह के बाद दोस्तों आपके व्हाट्सएप पे एसएमएस आना स्टार्ट हो सकता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां से जाके अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं।